एक और कॉन्सेप्ट होता है जिसको हम बोलते हैं data concatenation. Concatenation क्या होती है ये मैं डायरेक्टली आपको कोडिंग में समझाता हूँ, फिर उसको हम देखते हैं कि किस तरीके से कॉन्कैटिनेशन की जाती है। कॉन्कैटिनेट का मतलब ये होता है इकट्ठा करना। Let's see कि ये कैसे हम इकट्ठा करते हैं चीज़ों को। मैं स्क्रीन अगेन आपके सामने लेके आता हूँ और यहाँ पे हम देखने वाले हैं कॉन्कैटिनेशन। कॉन्कैटिनेशन क्या होती है बेसिकली, मैं कोड यहाँ पे पेस्ट करता हूँ एंड then we will see. ये हमारा कोड है, मैंने इसको पेस्ट किया। अब इस कोड को पहले समझते हैं, ठीक है। ये सारे के सारे कोड आपको मिल जाएंगे, don't worry about that. तो यहाँ पे हमने इंपोर्ट pandas एज पीडी कर लिया। पहला डेटा वन हमने किया नेम, नेम हमने अहमद, फातिमा एंड अली कर दिया और उनकी एज ले आए, तो ये पहला डेटा हो गया। फिर हमने एक दूसरा डेटा सेट लिया जिसमें सारा, उस्मान एंड आयशा, तीन नेम ये हो गए और उनकी एजेस आ गई। फिर हमने तीसरा डेटा सेट लिया जिसके अंदर हमने कराची, लाहौर, इस्लामाबाद और साथ में प्रोविंसेस ले लिए, सिंध, पंजाब एंड इस्लामाबाद वहाँ पे कर दिया, ठीक है। अब तीनों के तीनों को हमने डेटा फ्रेम के अंदर हम ले गए, हमारे पास तीनों डेटा फ्रेम आ गए। आप किसी भी दो डेटा फ्रेम्स को कॉन्कैटिनेट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास डेटा सेट वन है, उसको डेटा सेट थ्री के साथ कॉन्कैटिनेट करेंगे तो आपके पास अहमद, फातिमा, अली का कराची, लाहौर, इस्लामाबाद आ जाएगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर आप पी डी कॉन्कैट का फंक्शन यूज़ करें, कॉन्कैट का मक-, मकसद ही ये है, आप चेक करें कि ये फंक्शन जो बनाया गया है इसके अंदर ये सारी की सारी इनकी, अ, वैल्यूज़ होती हैं। You can actually look into the details of this function, लेकिन मैं आपको सिंपली ये कहूँगा कि ये दो डेटा फ्रेम्स को इकट्ठा कर देता है। एक्सिस बताता है कि आपने कॉलम्स इकट्ठे करने हैं, एक्सिस जीरो होगा तो वो रोज़ इकट्ठी हो जाएंगी। So it's up to you कि आपने किस तरीके से कॉन्कैटिनेट करना है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कॉन्कैटिनेट करता हूँ रोज़ को तो मुझे यहाँ पे एक्सिस देने की ज़रूरत नहीं है, या मैं एक्सिस is equal to zero कर दूंगा which is default, ठीक है। सो अगर मैं ना भी दूं तो ये एक्सिस जीरो ही है, लेकिन अगर कॉलम में करना है तो मुझे एक्सिस वन देना पड़ेगा। बट अगर मैं इसको इसके बगैर रन करता हूँ तो आप देख सकते हैं मेरे पास दो डेटा सेट आ जाएंगे। एक पहला मेरे पास ऐसा है जो कंकैटिनेटेड रोज है मेरे पास, ठीक है, और मैं इसके बाद दूसरे वाले को प्रिंट करता हूँ, प्रिंट। तो अगर आप गौर करें यहाँ पे ये मेरे पास सारी की सारी रोज़ कॉन्कैटिनेट हो गई हैं अगर आप गौर करें, ठीक है। और यहाँ पे मेरे पास क्या हो रहा है, कॉलम कॉन्कैटिनेट किए हैं। और यहाँ पे अगर गौर करें कॉन्कैटिनेट रोड्स, रो, रोज़ के अंदर मैंने डी एफ वन और डी एफ टू को कॉन्कैटिनेट किया, यानी कि ये जो डेटा था डी एफ वन, इसके नीचे मैंने डी एफ टू को एम्बेड कर दिया, यानी कि रोज़ की बेस पे। पहला था अहमद, फातिमा, अली, इन तीनों का डेटा सेट ये था, ये डेटा फ्रेम वन है और ये डेटा फ्रेम टू है। मैंने इन दोनों को स्टैक कर दिया, तह दर तह एक दूसरे के ऊपर ले आया दोनों डेटा सेट्स को, ठीक है। पहला लिखा, उसके नीचे दूसरा आ गया। अब दूसरा काम हमने क्या किया, हमने कॉलम्स को साइड बाय साइड रख लिया।
ये हमारा जी डेटा फ्रेम वन था, उसके दो कॉलम, और ये हमारा डेटा फ्रेम थ्री, इसके दो कॉलम। तो इसका मतलब है या तो हम ऊपर से नीचे तह दर तह लगा सकते हैं चीज़ों को, या साइड बाय साइड लगा सकते हैं। जो साइड बाय साइड है उसको हम बोलते हैं एक्सिस वन की बेस पे, यानी कि इस तरीके से जो वन लिखा जाता है एक्सिस वन, यानी कि कॉलम वाइज किसी चीज़ को स्टैक करना, ठीक है। और तह दर तह एक दूसरे के ऊपर तह लगा के रखना, उसको हम बोलते हैं रोज वाइज कॉन्कैटिनेट करना। कॉन्कैटिनेट करने का मतलब होता है दो चीज़ों को इकट्ठा कर देना, ठीक है। मर्ज होता है एक दूसरे के अंदर समा देना, कॉन्कैटिनेट होता है कि इकट्ठा कर देना। लेफ्ट टू राइट भी आप कर सकते हैं और अप टू डाउन भी कर, कर सकते हैं। इस तरह कॉन्कैटिनेशन आपकी रोज एंड कॉलम्स की जो है वो काम करती है। होपफुली आपको कॉन्कैटिनेशन यहाँ पे समझ आ गई होगी।